Hi everyone, आज हम बात करेंगे कि xero में हम परचेज एंड एक्सपेंस कैसे बुक करते हैं। सिमिलरली परचेज की एंट्री हम करने के बाद कैसे एडिट करते हैं एंड कैसे डिलीट करते हैं। तो ये मेन डिस्प्ले है। ओके, बिजनेस में जाएंगे, उसमें purchase overview में जाएंगे, वहाँ न्यू बिल, इसके बाद फ्रॉम में हम सप्लायर का नेम ऐड करेंगे। मैं यहाँ नाम लिखता हूँ एबीसी प्राइवेट लिमिटेड। ओके, इसके बाद जो न्यू कॉन्टैक्ट लिखा हुआ है वहाँ हम क्लिक करेंगे। इसके बाद invoice date and tab press करेंगे तो ड्यू डेट ऑटोमेटिकली ले लेगा। रेफरेंस में डालेंगे XERO XERO वन। अगर आइटम हो मीन्स इन्वेंट्री तो हम इधर ऐड करेंगे, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में परचेज लिखेंगे। क्वांटिटी में वन लिखते हैं, चाहे हम कोई इन्वेंट्री इन्वॉल्व ना हो लेकिन हम क्वांटिटी में वन लिखेंगे। यूनिट प्राइस जो हमारी प्राइस है वो, और ये है नॉमिनल कॉस्ट। जैसे टैली में लेजर एंड ग्रुप्स होते हैं वैसे ही xero में नॉमिनल कॉस्ट है। इस पे मैं आगे वीडियो बनाऊंगा। सो अभी हम सिंपल परचेज सिलेक्ट करते हैं। परचेज के लिए हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड ये वाला नॉमिनल कोड सिलेक्ट करेंगे थ्री वन ज़ीरो। इसके बाद वेट चार्ज करेंगे twenty percent. Okay, and amounts are tax exclusive. अब you can see total आ गया सिक्सटी सिक्स ज़ीरो। ओके, अब हम अप्रूव करेंगे। जैसे अप्रूव करेंगे हमारा बिल सेव हो जाएगा। एज you can see यहाँ से हम पेमेंट वगैरह भी कर सकते हैं मेक पेमेंट में। ओके, तो बाद में देखेंगे पेमेंट का पार्ट। तो फिर से जाते हैं बिजनेस में, purchase overview में। You can see awaiting payment में एक पेमेंट दिखा रहा है अभी, जो हमने बिल ऐड किया वो अब शो होगा। ओके, अब सिमिलरली हम कोई एक्सपेंस बुक करते हैं, यहाँ से हम करेंगे new bill, same supplier select करेंगे, एबीसी प्राइवेट लिमिटेड, डेट वगैरह टाइप करेंगे, डिस्क्रिप्शन में मैं रेंट लिखता हूँ, rent paid, quantity 1, suppose 25, and इधर मैं four eight nine, four six nine rent का नॉमिनल कोड सिलेक्ट किया। इधर नो वेट सिलेक्ट करता हूँ मैं। ओके, 25 की एंट्री हो गई और ये मैंने अप्रूव पे क्लिक किया। वापस आऊँगा बिजनेस में purchase overview, उसमें देखिए अब टोटल 2 इनवॉइस आ गए हैं। ओके, अब यहाँ मैं क्लिक करूँगा। सपोज़ कोई भी इनवॉइस में मुझे एडिटिंग करना है तो वो इनवॉइस पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ बिल ऑप्शन में एडिट में जाऊँगा। इसके बाद मॉडिफिकेशन करने के बाद सिर्फ अपडेट पे क्लिक करूँगा तो वो चेंज हो जाएगा। एंड सपोज़ मुझे डिलीट करना है तो बिल ऑप्शन में वॉइड पर क्लिक करूँगा एंड ओके करूँगा। देखिए एक बिल वॉइड हो गया। तो अब अवेटिंग पेमेंट में जो पहला बिल बना था परचेस का वही दिखा रहा है, रेंट का बिल वॉइड हो गया, मीन्स डिलीट हो गया है। सो इस तरह से हम कैसे xero में परचेस की एंट्री करते हैं, सिमिलरली कैसे एक्सपेंस बुक करते हैं, कैसे हम चेंज करते हैं मीन्स एडिट करते हैं कोई इनवॉइस में, एंड कैसे हम डिलीट करते हैं वो हमने देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम सेल्स की एंट्री ऐसे ही देखेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में नॉमिनल कॉस्ट हम कैसे न्यू क्रिएट करते हैं, सिमिलरली कैसे बैंक वगैरह इंपोर्ट करते हैं या बैंक की एंट्री करते हैं वो भी मैं उसका भी वीडियो बनाऊंगा। एंड कैसे हम रिपोर्ट्स जो वेरियस रिपोर्ट्स है वो जनरेट करते हैं वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में शो करूंगा। So this is for today. Thanks for watching. Kindly like the video and subscribe the channel. Thank you.